लीक, Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UKSSSC की भर्ती परीक्षा में हुए घपले की STF जांच Uttarakhand सचिवालय तक पहुंची। पेपर लीक करने वाले गैंग से तार जुड़े होने के शक में बुधवार शाम सचिवालय के अपर निजी सचिव को बुलाकर STF ने पूछताछ की। इसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इससे पहले बुधवार को ही भर्ती परीक्षा के लीक पेपर के जरिए एक सौ तिरसठ रैंक पाने वाले आरोपी तुषार चौहान को गिरफ्तार किया गया था। STF के एसएसपी अजय सिंह के अनुसार इस मामले में पूर्व में गिरफ्तार आरोपी मनोज जोशी से साक्ष्य मिले। बुधवार को तुषार की गिरफ्तारी के बाद STF ने सचिवालय में वन एवं लोनिवि अनुभाग के अपर निजी सचिव गौरव चौहान को पूछताछ के लिए बुलाया। बुधवार शाम लंबी पूछताछ के बाद आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया। STF के मुताबिक आरोपी गौरव चौहान ने अपने परिचित समेत दो लोगों को भर्ती परीक्षा में पास कराने के लिए 15-15 लाख रुपए में डील की थी। आरोपी ने इसका रिजल्ट आने तक 24 लाख रुपए ले लिए थे। लीक पेपर से परीक्षा देने वाले कार्यालय बुलाए। लीक पेपर से भर्ती परीक्षा देने वालों से STF ने खुद कार्यालय आकर बयान दर्ज कराने की अपील की। एसएसपी STF अजय सिंह ने बताया कि पिछले साल दिसंबर में लीक पेपर से परीक्षा देने वाले कई युवा अब तक STF कार्यालय आ चुके हैं। लीक पेपर से पास होने वाले काफी युवाओं की जानकारी मिल चुकी है। उन्होंने चेताया कि यदि ऐसे अभ्यर्थी खुद जानकारी देने नहीं आए तो उनकी गिरफ्तारी शुरू की जाएगी। गिरफ्तार कोर्ट कर्मचारी से मिला चयनित का सुराग। अजय सिंह के अनुसार पूर्व में गिरफ्तार यूएस नगर के कोर्ट कर्मचारी मनोज जोशी से पता चला था कि उसने तीन चार युवकों को भर्ती परीक्षा में पास करवाने की डील करके रकम वसूली थी। इस मामले में तुषार चौहान निवासी कासमपुर, जसपुर यूएस नगर का नाम सामने आया था। STF ने उसे पूछताछ के लिए बुलाया और साक्ष्य भी जुटाए। बुधवार को दोबारा STF कार्यालय बुलाकर उसे गिरफ्तार कर लिया गया। उन्होंने बताया कि इस मामले में अब तक पंद्रह आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं, जिनमें चार सरकारी और तीन संविदा कर्मचारी शामिल हैं। रामनगर के रिजॉर्ट में मिला था पेपर। आरोपी मनोज जोशी ने लीक पेपर के प्रश्न तुषार चौहान को बताने के लिए रामनगर स्थित रिजॉर्ट बुलाया था। यहाँ कुछ और छात्र भी पहुंचे थे। इनकी संख्या चार बताई जा रही है। इनके बारे में STF को जानकारी मिल चुकी है। जल्द ही इन्हें भी गिरफ्तार किया जा सकता है। बताया जा रहा कि तुषार ने खुद लीक पेपर से परीक्षा दी और कुछ अभ्यर्थियों की डील भी मनोज जोशी के गुट से करवाई। चयनित अभ्यर्थी और अपर निजी सचिव चचेरे भाई। STF के अनुसार गिरफ्तार तुषार चौहान और गौरव चौहान आपस में चचेरे भाई हैं। गौरव ने ही मनोज जोशी से मिलकर तुषार को पेपर उपलब्ध करवाया था।